Welcome back to my channel this side Siddhi and आज की वीडियो में मैं आपके लिए एक इंपॉर्टेंट Mega Test Series लेकर के आई हूँ। ये आज की वीडियो आप सभी को पता है कि हमारी ये सेकंड टेस्ट सीरीज़ होगी। इससे पहले मैं आपको ऑलरेडी एक टेस्ट सीरीज़ हम लोग कर चुके हैं जिसमें मैंने आप सभी से Ancient history के कुछ इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चंस पूछे थे, जिसमें आपके पूरे Ancient history के टॉपिक वाइज क्वेश्चन के साथ मैंने आपके सभी ये टेस्ट लिया था, जिसमें आप सभी का रिस्पॉन्स बहुत ही अच्छा रहा था। तो आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ बात करने वाली हूँ Medieval history. मैंने आप सभी को लास्ट वीडियो में भी ऑलरेडी कहा था कि नेक्स्ट जो आपको पढ़ के आना है मेडिएवल के सारे टॉपिक को करके आना है, क्योंकि जो नेक्स्ट वीडियो आपके सामने आप सभी को देखने को मिलने वाली है वो होगी मेडिएवल की। तो आज की वीडियो में मैं आप सभी के लिए मेडिएवल के कुछ इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चंस लेकर के आने वाली हूँ, जो कि आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल होने वाला है। चाहे आप CUET के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे आप delhi university के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, ये टेस्ट सीरीज़ बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। और टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज़ मैं इसीलिए लेकर के आई हूँ ताकि आप सभी को एक आइडिया हो जाए कि कौन से टॉपिक से आपका जो वीक सेक्शन है वो आपको पता चल जाए। और आप वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, पूरे थर्टी के थर्टी क्वेश्चंस के आंसर आप सभी को देने हैं। और आप सभी ने अच्छा रिस्पांस दिया था Ancient history का जो Mega Test Series में आप सभी के लिए लेकर आई थी। इसी तरीके से जो नेक्स्ट वीडियो आएगी वो Modern History के ऊपर आने वाली, जिसमें उसमें भी हम टॉपिक वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो वीडियो के एंड तक बने रहिए और आगे भी जो टेस्ट सीरीज़ आने वाली है आपके एग्ज़ाम आने तक हम मैक्सिमम सारे टॉपिक से रिलेटेड मैं आपको क्वेश्चंस करवा दूंगी। उससे पहले आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। रात में आपको नाइन थर्टी पी एम पे, रात के साढ़े नौ बजे आपको चैनल पे वीडियोस देखने को मिलती है, तो उसके लिए नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिलते रहे तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। टेस्ट स्टार्ट करने से पहले एक बार आप सभी जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, क्योंकि मैंने आपसे कहा कि आज की वीडियो में हम जो करने वाले हैं वो हो गया आपके Medieval history के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जो कि आपको टोटल थर्टी क्वेश्चंस आज की वीडियो में देखने को मिलने वाले हैं। और आशा करती हूँ कि आप इसमें भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स करने वाले हैं। आप सभी का रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो आपको ऐसे ही टेस्ट सीरीज आपके एग्ज़ाम आने से पहले देखने को मिलेंगी। और आपको इसी तरीके से सारे आपके चाहे Ancient history हो, चाहे आपके मेडिएवल हो, चाहे आपका मॉडर्न हो, सारे टॉपिक वाइज क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। ये स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि जैसे कि Medieval history में आपके दिल्ली सल्तनत का टॉपिक होता है, आपके मुगल्स का टॉपिक है जो आज की वीडियो में आपको क्वेश्चंस देखने को मिलने वाले हैं, चाहे आपका चोल हुआ, ठीक है, चाहे आपके प्रतिहारा यानी ट्रिपार्टाइट स्ट्रगल हुआ, ये सब कुछ आज की वीडियो में हम करने वाले हैं। इन सभी से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलने वाले हैं। चाहे आपका विजयनगर का क्वेश्चन हुआ, ठीक है, विजयनगर का टॉपिक हुआ, आपका सूफी और चिश्ती हुआ, ये सब पे आज की वीडियो में आपको ये क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। तो वीडियो के एंड तक बने रहना है और आपको ये देखना है, एनालाइज करना है कि आप लोगों कौन से टॉपिक में आपका स्कोर कितना अच्छा रहा और जहाँ भी आपका गलत होगा वीडियो के बाद आप सभी को क्या करना है, क्लास एंड होने के बाद उस टॉपिक को जा कर के पढ़ना है ताकि ये गलतियाँ यहाँ हों वहाँ पर आपके एग्ज़ाम में ना हो। ठीक है, टेस्ट स्टार्ट करने से पहले आप सभी को मैं बता दूं, आपको पर क्वेश्चन करने के लिए भी मैं थर्टी सेकंड से कम का ही टाइम देने वाली हूं, क्योंकि आपकी स्पीड आपको यहाँ बढ़ानी है। तो मैं पूरी कोशिश करूँगी फिफ्टीन सेकंड का टाइम आप सभी को बस मिलने वाला है। स्पीड आपकी अच्छी होनी चाहिए क्योंकि आप सभी को पता है एग्ज़ाम आएंगे तो आपके ऑनलाइन एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो स्पीड बहुत मायने करती है, बहुत मैटर करती है, जिससे आप लोग क्या है कम समय पर ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस करके आ सके। तो आपके लिए इसलिए मैं फिफ्टीन सेकेंड का टाइम दूंगी। जब तक मैं क्वेश्चन रीड करूंगी आपको उस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। और वीडियो के एंड में आप सभी मुझे बताएंगे कि आउट ऑफ थर्टी आप सभी का स्कोर कितना रहा। आप चाहो तो कमेंट बॉक्स में अपने आंसर लिख सकते हैं, आप चाहो तो आप एक कॉपी और पेन लेकर के बैठ सकते हैं और पूरे थर्टी क्वेश्चंस की फर्स्ट का ये आंसर है, सेकंड का ये, थर्ड का ये, और देन आप लोग एनालाइज करके देख सकते हो कि आप लोगों का स्कोर या आप लोगों की तैयारियां किसी लिए। बाकी आपकी मर्जी है पार्टिसिपेट करना, क्योंकि ये टेस्ट मैं आप ही के लिए लाई हूँ और आपके ही रिस्पॉन्स देखना है कि आपको ये पता चले कि आप लोगों की तैयारियाँ कैसी चल रही हैं। तो चलिए आप सभी आशा करते तैयार होंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये रहा आप सभी के सामने पहला क्वेश्चन जो कि आपसे गुज्जर प्रतिहार से पूछा गया, ट्रीपार्टाइट स्ट्रगल से। पहला क्वेश्चन मैंने आप सभी से पूछा है, किस विदेशी यात्री ने गुज्जर प्रतिहार वंश की अल गुज्जर एवं इस वंश के शासक को बेरा कहकर पुकारा था? Which foreigner traveller called the Gurjara Pratihara dynasty Al Gujjar and the ruler of इस डायनेस्टी एज बेर? आपके ऑप्शंस हैं सुलेमान, अल मसूदी, अल ब्रूनी या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन समझ में आ गया? जल्दी जल्दी आपको रिस्पॉन्स करना है। जब तक मैं क्वेश्चन रीड करती हूँ इंग्लिश और हिंदी में, आपको जल्दी से पढ़ के इस क्वेश्चन का आंसर कर देना है और फिर मैं आपको साथ ही साथ आंसर भी बताती जाऊंगी ताकि वो क्वेश्चन आपको क्लियर होता जाए। क्लियर हो गया? ये क्वेश्चन भी बहुत सा बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, चाहे वो एंट्रेंस का एग्ज़ाम हो, चाहे आपका कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम। अगर हम बात करेंगे कि आपके अलगुजर और किसको आपके बेरा कहकर पुकारा गया था, तो वो आपके गुज्जर प्रतिहार वंश की कौन सा वो विदेशी यात्रा थी, तो वो थी आपके अल मसूदी। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है आपका ऑप्शन नंबर बी। तो जितने भी लोगों ने ऑप्शन नंबर बी दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। तो अल मसूदी वो फॉरेनर ट्रैवलर हैं जिन्हें अल गुज्जर या फिर आपके बेरा कहकर पुकारा गया था। क्लियर हो गया? चलिए, और जिसका भी इनकरेक्ट हो रहा है कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप लोग एक बात देख लो, यहाँ गलतियाँ होंगी आपके एग्जाम में नहीं तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जल्दी जल्दी टेस्ट को बस करते जाना, स्पीड अच्छी होनी चाहिए ताकि आपका एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन ना छूटे। बात करते हैं अगर त्रिपक्षीय संघर्ष की, तो जिसको भी ये टॉपिक पढ़ना है, जिसमें मैंने आप सभी को बहुत अच्छी तरीके से आपके पाल, गुज्जर प्रतिहार और आपके राष्ट्रकूट को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाया हुआ है, तो आप लोग Medieval history की playlist में जाकर के चेकआउट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, नहीं तो आप playlist को चेकआउट करो। Medieval history में आपको ये टॉपिक मिल जाएगा और इसको अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं। जिन्हें भी ये लेक्चर लेना आप लोग इसको कर सकते हैं। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ेंगे next question, question number second की तरफ। सेकंड क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, जिसमें मैंने आप सभी से पूछा है, कर्पूर मंजरी नाटक के रचयिता राजशेखर को किस प्रतिहार शासक ने संरक्षण दिया था? Which Pratihara ruler patronise Rajashekhar the author of the play Karpur Manjari? आपके ऑप्शंस हैं Nagabhata first, Nagabhata second, Mahendra Pal first या फिर मिहिर भोज। ये भी आपके गुज्जर प्रतिहार से क्वेश्चन है, त्रिपक्षीय संघर्ष से ये क्वेश्चन मैंने पूछा है, ट्रिपार्टाइट स्ट्रगल से ये क्वेश्चन मैंने पूछा है और अभी मैंने आपको बताया कि आपको ये जाकर के आप पढ़ सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से मैंने ये तीनों को बहुत डिटेल में कराया हुआ है। अगर हम बात करेंगे, सबसे पहले तो ये नोट करना आपको कि कर्पूर मंजरी नाटक के रचयिता कौन है, तो राइट आंसर क्या होगा? राजशेखर। ये भी सिंगल क्वेश्चन आपसे पूछा सकता है। तो कर्पूर मंजरी नाटक के रचयिता कौन थे? राजशेखर। तो वो कौन सा प्रतिहार शासक ने इनको संरक्षण दिया था? वो थे आपके महेंद्र पाल फर्स्ट। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी। तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर सी दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। तो महेंद्र पाल फर्स्ट है जिन्होंने कर्पूर मंजरी की जो नाटक है आपके राजशेखर को संरक्षण दिया था। क्लियर हो गया? चलिए अब बात करते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन की। जैसे कि मैं आप सभी इसको बहुत अच्छे तरीके से समझना, यहाँ से कुछ भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। कर्पूर मंजरी के रचयिता थे आपके राजशेखर महेंद्र पाल प्रथम, कि ये क्या थे? शिक्षक थे। राजशेखर एक प्रख्यात क्या थे? ये आपके एक संस्कृत कवि थे, नाटककार थे और आलोचक थे। ये आपके एक संस्कृत पोएट, ड्रामेटिस्ट और क्रिटिक थे, वेरी इंपॉर्टेंट। और साथ ही साथ आपको ये भी याद रखना है कि राजशेखर वो कोर्ट पोएट था, कवि की दरबारी था गुज्जर प्रतिहार का। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, वेरी इंपॉर्टेंट है कि गुज्जर प्रतिहार के दरबारी कवि जो थे वो कौन थे? राजशेखर। ठीक है, और नेक्स्ट जो आपको एक चीज़ और याद रखनी है, काव्य मीमांसा। अगर आपके एग्जाम में आ जाए कि काव्य मीमांसा किसके द्वारा लिखी गई है या फिर इसके रचयिता कौन है, तो राइट आंसर क्या होगा आपका? राजशेखर। ठीक है, राजशेखर ने ये बुक लिखी है। सेकंड क्वेश्चन ये भी आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। मैंने बुक्स एंड ऑथर आपको बहुत अच्छे तरीके से कराया हुआ है, playlist में जा करके चेकआउट कर सकते हैं जिन्होंने भी नहीं करा है, ठीक है। उसमें मैं, मैंने ये सारी चीज़ें मेंशन की भी है, ऑलरेडी बताया हुआ था। तो काव्य मीमांसा के बारे में अगर आपसे पूछा जाए तो याद रखना राजशेखर के द्वारा ये लिखी गई थी 800 एंड 920 के बीच में। इसके अंदर आप देखोगे कि काम अनिवार्य रूप से कवियों के लिए एक व्यवहारिक मार्गदर्शक है जो एक अच्छी कविता के तत्व और रचना की व्याख्या करता है। राजशेखर की प्रसिद्धि शौरसेनी जो है वो प्राकृत में लिखी गई है। देखो जो शौरसेनी है वो किस में लिखी गई थी? प्राकृत भाषा में, और उनके नाटक कर्पूर मंजरी पर ये आधारित थी। तो ये सारा ये प्ले है, आपसे एग्जाम में ये भी पूछा सकता है कि कर्पूर मंजरी आपका क्या है, ये एक प्ले है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अच्छे तरीके से चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसको जाकर ज़रूर डिटेल में पढ़िएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपसे पूछा गया है किस पाल शासक को गुजराती कवि सोडूढल ने उत्तरपथ स्वामीन कहा था? Which Pala ruler was called Uttarapatha Swami by the Gujarati poet Sodudal? आपके ऑप्शंस है धर्मपाल, गोपाल, देवपाल या नन ऑफ दीज। जल्दी से बताइए, ये आपके पाल डायनेस्टी से क्वेश्चन है। अभी तक मैंने आपको पाल के, प्रतिहार के और राष्ट्रकूट से, ये तीनों से अभी तक हमने क्वेश्चन देख लिए हैं, ठीक है। ऐसे ही आपके आगे क्वेश्चंस बनते रहेंगे। आप सभी का रिस्पांस अच्छा रहा तो इसके पार्ट टू भी मैं आप सभी के लिए लेकर आऊँगी एग्जाम से पहले, लेकिन आप सभी का पार्टिसिपेट और रिस्पांस बहुत अच्छा होना चाहिए। तो अगर हम बात करेंगे जो आपका पाल शासक था जिसके अभी गुजराती कवि सोडूडल ने उत्तरापथ स्वामिन कहा था, वो थे आपके कौन? धर्मपाल। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर ए। तो जितने भी स्टूडेंट्स ने ऑप्शन नंबर ए दिया वो बिल्कुल करेक्ट है। तो धर्मपाल आपके कौन है? पाल के शासक हैं जिन्हें उत्तरापथ स्वामिन कहा गया था। किसके द्वारा? आपके जिनके पोएट है सोड्यूडल के द्वारा ये बोला गया था। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे, बात करते हैं पहले हम इसकी एक्सप्लेनेशन की कि इन्होंने इनको ये ऐसा क्यों कहा था, ये नाम क्यों दिया गया था। तो धर्मपाल की संप्रभुता आप देखोगे तो पंजाब में, ठीक है, आपके पश्चिमी पहाड़ी राज्यों में, वेस्टर्न हिल स्टेट में, राजपूताना में, आपके मालवा में, बरार में, तो इन सभी में आपके उसके साथ साथ पश्चिम और आपके दक्षिण भारत में, ठीक है, आपके वेस्ट और साउथ इंडिया में भी दोनों के शासकों द्वारा ये स्वीकार किया गया था। इसी वजह से उत्तरी भारत के सर्वोपरि स्वामी ये बन चुके थे और इसीलिए उन्हें उत्तरापथ स्वामी या फिर उत्तर भारत का भगवान भी कहा जाता है। लॉर्ड ऑफ नॉर्दर्न इंडिया अगर आपसे पूछ लिया जाए कि किसे कहा जाता है तो ये भी धर्मपाल को कहा जाता है, ठीक है। तो ये क्यों कहा जाता है ये सारी चीज़ें भी आप सभी को पता होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ।
क्वेश्चन नंबर फोर में मैंने आपसे पूछा है, हिंदू विधि की एक प्रसिद्ध पुस्तक दाय भाग के रचयिता कौन थे? Who was the author of Dayabhaga, a famous book of Hindu law? Vijnaneshwar, Manu, Jimutavahana या इनमें से कोई नहीं। पहली चीज़ तो आपको यही पता होना चाहिए कि जो आपका दाय भाग है ये आपकी एक हिंदू लॉ बुक है, ठीक है, हिंदू विधि की एक प्रसिद्ध पुस्तक है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। और इसकी रचयिता कौन है ये आपसे पूछा गया है। जल्दी से कमेंट करके बताइए, क्योंकि बुक्स एंड ऑथर से CUET वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं आपको कम से कम दो से तीन क्वेश्चन तो यहाँ से देखने को मिलने ही वाले हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करेंगे दाय भाग की रचयिता कौन है, तो ये थे आपके जीमूतवाहन। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर सी दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ेंगे, इसकी एक्सप्लेनेशन भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि जिमित जमितवाहन एक भारतीय संस्कृत विद्वान है और प्रारंभिक मध्ययुगीन काल के वैष्णववाद पर कानूनी और धार्मिक ग्रंथों के ये लेखक हैं, ठीक है। ये अर्ली मेडिएवल पीरियड में आप देख सकते हो, ये राइटर है आपके लीगल और रिलीजियस टीचर वैष्णविज्म के, और ये क्या है आपके इंडियन संस्कृत स्कॉलर, जो आपको पता होना चाहिए। वह बंगाल से स्मृति पर सबसे पहले ये लेखक थे जिन्हें ग्रंथ मौजूद है, जिनके ग्रंथ आप देखोगे वो क्या है, जिनकी स्मृति क्या है मौजूद है। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव में आपसे पूछा गया है किसने स्मृति ग्रंथ दान सागर एवं ज्योतिष ग्रंथ अद्भुत सागर की रचना की है। Who wrote the memory book Dan Sagar and the astrology book Adbhut Sagar. आपके ऑप्शन है सामंत सेन ने, विजय सेन ने, या फिर बल्लाल सेन ने, या फिर इनमें से कोई नहीं। जल्दी से कमेंट करके बताओ कि आपकी जो ये स्मृति ग्रंथ है दान सागर और आपकी जो ज्योतिष ग्रंथ है अद्भुत सागर की रचना किसने की है। मैं ये क्वेश्चन को दो बार इसलिए पढ़ रही हूँ कि क्वेश्चन आपको क्लियर हो जाए और आप लोगों को आंसर करने में आपको मैं टाइम भी दे सकूं और आप लोग जल्दी जल्दी मेरे को आंसर बताने से पहले आप मुझे आंसर बताएं। और आप सभी को पूरी कोशिश करनी है कि आप सभी मेरे आंसर बताने से पहले आप मुझे आंसर बताएंगे और फिर कितना स्कोर रहा वो भी आप मुझे वीडियो के एंड में बताएंगे। आप ये मत सोचना कि मैं ही आपको आंसर बता रही हूँ वही देख लेते, ऐसा बिल्कुल भी मत करना। ये टेस्ट सीरीज़ की तरह ये आपको टेस्ट की तरह ही लेकर चलना है। क्लियर हो गया। चलिए बात करेंगे कि आपकी जो स्मृति ग्रंथ दान सागर है और आपका जो ज्योतिष ग्रंथ अद्भुत सागर है ये किस, इस किसकी रचना आपके बल्लाल सेन की, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। तो जितने भी लोगों ने ऑप्शन नंबर सी दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। जिनका इनकरेक्ट हो रहा है वो यहाँ होगा, लेकिन एग्जाम में नहीं, क्योंकि आप लोग यहाँ पर पार्टिसिपेट करो। जिनको नहीं भी पता आपको तब भी ये करना है, ठीक है, ताकि आपको ये चीज़ें याद रहे। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स में पूछा गया है वेनिस यात्री मार्को पोलो के पांड्य राजा के भ्रमण के समय वहाँ का शासक कौन था?
During the visit Venetian traveller Marco Polo जब यहाँ आए थे तो उस समय पांड्या का राजा कौन था, पांड्या किंगडम में उस समय रूलर कौन था, ये आपसे पूछा गया है। आपके ऑप्शन है मायवर्मन कुलशेखर, जटावर्मन सुंदर पांड्य, जटावर्मन कुलशेखर या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन समझ में आ गया। मार्को पोलो आप सभी को पता है एक ट्रैवलर है, तो जब ये यहाँ पर आए थे तो उस समय पांड्या किंगडम के कौन से रूलर थे वो आपको बताना है, ये आपसे इस क्वेश्चन में पूछा गया है। तो अगर हम बात करें जब मार्को पोलो का टाइम पीरियड भी याद रखो 1288 टू 1293, और जब ये यहाँ पर आए थे तो उस समय पांड्या किंगडम का जो रूलर है वो कौन थे, मायवर्मन कुलेश्वर। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। तो जितने भी स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर ए दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन में आप सभी से पूछा गया है किसने कन्नड़ काव्य शास्त्र की प्राचीनतम कृति कविराज मार्ग की रचना की है। Who compose the oldest book of Kannada poetry Kaviraj Marg. ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, मैनी टाइम्स एग्जाम में आ चुका है ये क्वेश्चन, चाहे आपका एंट्रेंस एग्जाम हो चाहे कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम हो, ये क्वेश्चन आ चुका है और ये आप में से किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए कि कविराज मार्ग की रचना किसने की थी, कृष्ण फर्स्ट ने, अमोघ वर्ष ने, ध्रुव ने या फिर गोविंद थर्ड ने। इंग्लिश वाले स्टूडेंट भी इसको करेक्ट कर लेना, गोविंद थर्ड है ये, ठीक है। तो पहली चीज़ तो आपको यही पता होना चाहिए कि कवि राजमार्ग जो है ये आपकी कन्नड़ पोइट्री है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है, कि ये कौन सी भाषा में लिखी गई थी, सिंगल भी पूछा सकता है, तो आपको याद रखना है कि ये कन्नड़ में लिखी गई है और ये एक पोइट्री है, ठीक है, ये काव्य शास्त्र है, ये भी पूछा सकता है। तो ये दो क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। बात करते हैं कि कविराज मार्ग की रचना किसके द्वारा हुई थी, किसने की थी, तो ये थी आपकी अमोघ वर्ष ने की थी, ठीक है। इस क्वेश्चन का right answer option number B है और ये आशा करती हूँ कि आप सभी ने बिल्कुल सही जवाब दिया होगा कि कविराज मार्ग की रचना जो है ये किसने की थी, अमोघ वर्ष ने। आइए चलिए इसकी एक्सप्लेनेशन की बात करते हैं ताकि आपको ये चीज़ें जिन्होंने कभी नहीं पढ़ा वो अच्छे से उन्हें समझ में आ जाए। कविराज मार्ग जो है वो राष्ट्रकूट के राजा नृपतुंगा अमोघवर्ष फर्स्ट के द्वारा लिखा और ये प्रेरित था, ठीक है। आपको ये भी पता होना चाहिए कि अमोघवर्ष फर्स्ट जो है ये कौन किसके रूलर थे, आपके राष्ट्रकूट डायनेस्टी के। इतिहासकारों का कहना है कि कविराज मार्ग संस्कृत पाठ काव्य आदर्श पर केंद्रित है, ठीक है। तो याद रखना, आपको ये भी पता होना चाहिए जो ये बुक लिखी गई है कविराज मार्ग का फोकस किस पे है, आपके काव्य दर्शन पे, और ये एक संस्कृत टेस्ट है। कविराज मार्ग राजा के दरबार के कवि और कन्नड़ भाषा के सिद्धांतकार श्री विजय द्वारा सहलेखक हैं। तो ये दोनों चीज़ आपको याद रखनी चाहिए, कन्फ्यूज़न आपको नहीं होनी चाहिए। चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो क्योंकि एग्ज़ाम में इनमें से कहीं भी कुछ भी पूछा जा सकता है। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट की तरफ।
क्वेश्चन नंबर एट है आप सभी के सामने, इसमें पूछा है रावण की खाई, दस अवतार, कैलाश गुफा मंदिर, ये सारे सब के सब कहाँ मिलते हैं? रावण का जो आपका मोट है, आपका दस अवतार है, कैलाश का केव टेम्पल है, ये सब आर फाउंड कहाँ पर है? एलोरा, एलिफेंटा, तंजोर या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए। आशा करती हूँ कि ये क्वेश्चन आप सभी के लिए हेल्पफुल है और मैक्सिमम अभी तक आप लोगों ने ऊपर जितने भी अभी हमने सेवन क्वेश्चन करे वो सारे के सारे आपके ट्रीपार्टाइट स्ट्रगल से थे और आशा करती हूँ कि ये टॉपिक से आपके ज़्यादातर क्वेश्चन सही होंगे। जहाँ भी गलत होंगे तो आप लोग उसको पाल, गुर्जर प्रतिहार और आपके राष्ट्रकूट को जाकर के इस टॉपिक को एक बार रिवाइज कर लेना अगर आपसे गलतियाँ ज़्यादा हुई होंगी तो, ठीक है। अब हम आगे बढ़ चुके हैं, तो अब आपको यहाँ पे साउदर्न इंडिया के बारे में आप देख सकते हो, यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया है और आशा करती हूँ कि ये वीडियो भी, टेस्ट भी आपको सही लग रहा होगा, सारी चीज़ समझ में आ रही होंगी। तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। अगर हम बात करेंगे कि रावण की खाई हो, दस अवतार हो, चाहे आपका कैलाश गुफा मंदिर हो, ये सब आपको मिलते हैं एलोरा में, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए। क्लियर हो गया? तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर ए दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन में मैंने आपसे पूछा है होयसल स्मारक कहाँ पाए जाते हैं? Where are Hoysala monument found? आपके ऑप्शन हैं हम्पी एंड हस्पेट में, हलबीड एंड बेलूर में, मैसूर एंड बेंगलोर में, या फिर सिंगेरी या फिर धारवाड़ में। जल्दी से कमेंट करके बताइए जितने भी आपके होयसल मॉन्यूमेंट है ये कहाँ पर पाए जाते हैं। आपके पास यहाँ चार ऑप्शन है, मैं आपको टाइम दे दे रही हूँ जब तक आप सभी क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं। तो जितने भी स्टूडेंट या जितने भी लोग मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। दो Telegram Channel है, एक पे पीडीएफ के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर चाहिए या फिर चैनल पे जब भी वीडियोस आती है तो लिंक वहाँ पे शेयर किया जाता है, और दूसरा जो Telegram Channel है वो आपके डाउट और क्वेरी के लिए है। तो जो भी आपको डाउट और क्वेरी हो आप वहाँ पे मुझसे पूछ सकते हैं। वहाँ पे ग्रुप भी है और भी स्टूडेंट्स वहाँ पर हैं, तो सारे आपकी हेल्प भी करेंगे किसी भी रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होगी आपको तो। तो Telegram Channel को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। अभी तक आप सभी ने इस क्वेश्चन का आंसर दे दिया होगा। तो होयसल मॉन्यूमेंट हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? आपके हलबीड और बेलूर में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या होगा? बी। तो जितने भी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर बी दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन है, सुगंध व्रत यानी करों को हटाने वाला की उपाधि किस चोल शासक ने धारण की थी? Which Chola ruler assume the title of सुगंध व्रत यानी रिमूवर ऑफ टैक्सेस का जो टाइटल है, उपाधि है, ये किसने धारण की थी? राजा राजा फर्स्ट ने, राजेंद्र फर्स्ट ने, राजेंद्र थर्ड ने या इनमें से कोई नहीं? जल्दी से कमेंट करके बताइए, राजेंद्र फर्स्ट, राजा राज फर्स्ट या फिर राजेंद्र थर्ड। ये चोला एम्पायर से क्वेश्चन है और मैं आपको पहले ही भी बता चुकी हूँ कि आप कुछ भी चीज़ें कर रहे हो एंशिएंट और मेड या मेडिएवल में, तो आपको सारे टॉपिक में एडमिनिस्ट्रेशन अच्छे से करके जाना है, जहाँ से आपको ज़्यादातर क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। आर्ट और आर्किटेक्चर भी आपको सबका पता होना चाहिए, ठीक है। ये सब कुछ डिटेल में आपको पता होना चाहिए क्योंकि यहाँ से आपको आपके एग्जाम में सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तो अगर हम बात करेंगे सुगंध व्रत यानी करों को हटाने वाला जो इसकी उपाधि है, चोल शासक में से किसने धारण की थी, तो वो धारण की थी आपके राजेंद्र फर्स्ट ने। क्लियर हो गया। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। तो जितने भी लोगों ने ऑप्शन नंबर बी दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन ये रहा आप सभी के सामने। किसने स्यांगर्थ दीपिका यानी ऋग्वेद पर टीका की रचना की थी? Who compose Rigveda Deepika commentary on Rigveda? आपके ऑप्शन है कुंभन, कुट्टन, पुगलेंदी या फिर वेंकट माधव। ठीक है, जल्दी से कमेंट करके बताइए किसने। देखो ये मे बी अभी तक किसी ने शायद इस क्वेश्चन को ना किया हो, तो देखते हैं कि इसका आंसर कितने स्टूडेंट यहाँ पे करेक्ट करते हैं। और अगर आप कमेंट बॉक्स में आंसर करके बता रहे हो तो आपको ऐसा लिखना है कि इलेवेंथ का आंसर ये है। ठीक है, आप लोग सिर्फ ए बी सी करते रहते हैं, इससे क्लियर ही नहीं होता कि कुछ आपने किस क्वेश्चन का ये आंसर बताया। तो याद रखना, आप जिस भी क्वेश्चन का आंसर बता रहे हो कमेंट करके या फिर आप अपने पेपर पे जहाँ भी लिख रहे हो तो आपको ऐसा लिखना है कि फर्स्ट का आंसर ये है, इलेवेंथ का आंसर ये है। क्लियर हो गया। इस तरीके से हम फिर हम देख सकेंगे कि आपका कौन सा क्वेश्चन नंबर करेक्ट है या आपको भी ये आइडिया लगा रहेगा, ताकि आप वीडियो के एंड में बता सको कि आउट ऑफ थर्टी आप सभी का स्कोर कितना रहा। चलिए बात करते हैं। तो अभी तक आप सभी ने इस क्वेश्चन का आंसर दे दिया होगा। तो अगर हम बात करें कि आपके ऋग्वेद दीपिका जो है ये कंपोज किसके द्वारा हुआ था, तो ये हुआ था आपके वेंकट माधव के द्वारा। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर डी। अभी तक ये मैक्सिमम स्टूडेंट को मे बी ना भी पता हो, लेकिन अब ये चीज़ आपको पता चल गई है। कहीं भी आपको कभी भी किसी एग्जाम में ये क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा तो आप अब आप इसको ईजिली से कर पाएंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। बहुत ही अच्छा और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में मैंने आप सभी से पूछा है, प्रसिद्ध कलाविद प्रग्यूस ने, ने किसके बारे में ये कहा था? उस काल के कलाकारों के दैत्यों की तरह कल्पना की और जौहरियों की तरह उसे पूरा किया। About whom the famous artist Ferguson he said the artist of that period conceived like monster and fulfilled it like jewellers.
आपके ऑप्शंस हैं Chola architecture, Rashtrakuta architecture, Vijayanagar architecture या फिर नन ऑफ दीज। तो यहाँ पर आप देखते हो फर्गूसन ने एक बात बोली है और ये एक फेमस आर्टिस्ट है। ये बात इन्होंने किसके लिए बोली है, कौन से पीरियड के लिए? उस काल के कलाकारों ने दैत्यों की तरह कल्पना की और जोहरियों की तरह उसे पूरा किया। ये बात किसके लिए बोली गई है, कौन से समय के लिए बोली गई, ये आप सभी को बताना है। ये भी आप सभी के लिए एक नया एक क्वेश्चन है। और आपको बता दूं कि अगर आप मास्टर्स एंट्रेंस के अलावा यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, यूजीसी नेट, तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, तो हम बात करते हैं कि फर्ग्यूसन ने ये बात जो बोली थी कि उस काल के कलाकारों ने दैत्यों की तरह कल्पना और जौहरियों की तरह उसे पूरा किया है, तो उसका ये इन्होंने बात बोली थी आपके चोल आर्किटेक्चर यानी कि चोल स्थापत्य कला के लिए। इस क्वेश्चन का right answer option number A है। तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे लगाया है वो बिल्कुल सही है। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में आपसे पूछा गया है नाना देशी निगम क्या था। देखो इस तरीके से आपके एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन पूछा ही जाता है कि एक वर्ड दे देंगे और वो पूछ लेंगे कि इस वर्ड ये क्या है, इससे क्या कहने का इनका मतलब है। ठीक है, तो नाना देशी निगम क्या है ये आपसे पूछा गया है। दूर दूर के प्रदेशों व विदेशों के साथ व्यापार करने वाले या व्यापारियों का निगम को नाना देशी निगम कहा जाता है, या फिर नगर के व्यापारियों का निगम को नाना देशी किया जाता है, या तेल का जो व्यापार करने वाले लोगों को नाना देशी निगम कहा जाता है, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो जल्दी से बताइए कि नाना देशी निगम जो है ये चीज़ किसे बोली जाती है। Corporation of merchant doing business with distant territories and foreign countries, या कॉरपोरेशन ऑफ सिटी ट्रेडर्स, या फिर ऑयल मर्चेंट कॉरपोरेशन। तो अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए और नाना देशी निगम क्या होता है अगर ये पूछा जाए तो याद रखना ये कॉरपोरेशन है, ये वो चीज़ है जहाँ पर आप दूर दूर के देशों और प्रदेशों के साथ व्यापार करने वाले व्यापारियों का जहाँ पे निगम है उसे कहा जाता है। इस क्वेश्चन का right answer option number A है। कॉरपोरेशन है मर्चेंट जो क्या करते हैं, बिजनेस करते हैं आपके दूर दूर फॉरेन कंट्रीज़ में या डिस्टेंट टेरिटरीज़ में, उसको नाना देसी निगम कहा जाता है। कब कभी भी ये क्वेश्चन आए तो आशा करूंगी कि अब आप में से कोई भी इसको गलत करके नहीं आएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में आपसे पूछा गया है यादव सम्राटों की राजधानी कहाँ थी? Where was the capital of Yadav emperor. तो ये वाला टॉपिक बहुत ही रेयर स्टूडेंट्स ने पढ़ा होगा, तो इसको ज़रूर पढ़िएगा। तो यादव सम्राटों की राजधानी कहाँ थी ये आपसे पूछा गया है। द्वार समुद्र, वारंगल, कल्याणी या फिर देवगिरी। जल्दी से बताइए कमेंट करके जो यादव एम्परर हैं उनकी कैपिटल कहाँ पर है। अगर ये चीज़ आपसे पूछा जाए तो याद रखना जो यादव सम्राटों की राजधानी थी वो थी आपकी कल्याणी। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number C. आगे बढ़ेंगे इसकी एक्सप्लेनेशन की तरफ। मैं आप सभी को बता देती हूँ, यादव वंश जो है आपका वो मध्य भारत के बारहवीं से चौदहवीं शताब्दी के हिंदू राज्य के शासक थे ये, जो अब भारतीय राष्ट्रीय महाराष्ट्र हैं। ठीक है, भारतीय राज्य ये महाराष्ट्र है, ये आपको याद रखना है। मूल रूप से कल्याणी के पूर्वी चालुक्य का एक सामंत है। वंश आपका भिलाषा के तहत दक्कन के सर्वोपरि ये बन चुका था, जिसने अपनी राजधानी के रूप में देवगिरी बाद में दौलताबाद की स्थापना की थी। क्लियर हो गया? तो ये याद रखना कि यादव डायनेस्टी के बारे में आप लोग पढ़ सकते हैं, जाकर के इस टॉपिक को एक बार ज़रूर पढ़िएगा ताकि इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए तो आप लोग ईजिली से कर पाएँ। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में आप सभी से पूछा गया है कि रविकीर्ति द्वारा निर्मित जिरेंद्र मंदिर या मेघ मेगुती मंदिर ऐहोल का संबंध है। जिरेंद्र टेम्पल, मेगुती टेम्पल, ऐहोल जो आपका ये है ये बिल्ड किया गया था आपका रविकीर्ति के द्वारा, तो ये किससे रिलेटेड है ये मंदिर? शिव फ्रॉम शैविज्म से, फ्रॉम विष्णुइज्म से, या फिर जैनिज्म से, या फिर बुद्धिज्म से? ये जो टेम्पल्स बनाए गए हैं ये किससे रिलेटेड है, ये चीज़ आपसे यहाँ पूछी गई है। तो जल्दी से जल्दी बताइए, क्योंकि मैंने आपसे पहले ही कहा था आर्ट और आर्किटेक्चर से रिलेटेड ही क्वेश्चन आपको यहाँ पर देखने को मिलते ही है। तो अगर हम बात करेंगे कि आपका जो ये मंदिर है ये किस चीज़ से रिलेटेड है, तो ये रिलेटेड है आपके जैन धर्म से। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चाहे आपका जिरेंद्र टेम्पल हो, मेगुती टेम्पल हो, चाहे ऐहोल हो, तो ये किससे रिलेटेड है आपके जैन धर्म से। क्लियर हो गया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number C. चलिए आगे बढ़ेंगे, चलिए इसकी एक बार एक्सप्लेनेशन की भी बात कर लेते हैं। ऐहोल शिलालेख जिसके बारे में आप लोग माना जाता है कि इसकी रचना जैन कीर्ति रवि कीर्ति ने की है। पहली चीज़ तो आपको यही पता होनी चाहिए जो ऐहोल इंस्क्रिप्शन है इसको किसने कंपोज किया था, रवि कीर्ति ने किया था। इस काल के इतिहास के पुनर्निर्माण का एक बड़ा ये सोर्स है, बड़ा एक स्रोत माना जाता है।
ये पुलकेशी द्वितीय की उपाधि को दर्ज करता है। विशेष रूप से उत्तरी भारत के शासक हर्षवर्धन के खिलाफ उनकी जीत हुई थी, यानी पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन से क्या की थी, यहाँ पर वॉर किया था जिसमें उन्होंने विजय प्राप्त किया था। ये कौन है आपके चालुक्य के रूलर है, ये साथ बात आपको अच्छे से पता ही है। तो ये फेमस चालुक्य के राजा हैं पुलकेशिन द्वितीय, ये फॉलोअर थे आपके जैनिज्म यानी जैन धर्म के। ऐहोल शिलालेख किसमें, संस्कृत भाषा में और पुरानी कन्नड़ लिपि में इसे लिखा गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इंस्क्रिप्शन से भी बहुत क्वेश्चंस आते हैं, इंस्क्रिप्शन का भी एक आध क्वेश्चन आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा ही। तो ऐहोल इंस्क्रिप्शन याद रखना, ये कौन सी लैंग्वेज में है, संस्कृत लैंग्वेज में। और अगर स्क्रिप्ट यानी कि लिपि पूछी जाए तो याद रखना कन्नड़ स्क्रिप्ट है। अदरवाइज जो भी स्टूडेंट आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, इंस्क्रिप्शन उन्हें पढ़ना है तो इंस्क्रिप्शन मैंने आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। मेरी playlist में जा कर के इंस्क्रिप्शन पे तीन लेक्चर्स आपको मिलेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सारे शिलालेख अभिलेख करवाए हुए मैंने, और स्पेशली मैंने अशोक के सिंगल पे एक वीडियो बनाई है जिसमें आपसे क्वेश्चन आएगा। इंस्क्रिप्शन से कहीं भी कुछ भी क्वेश्चन आए आप लोग इजीली से कर सकते हैं। तो जिन्हें भी इंस्क्रिप्शन पढ़ना है हिंदी और इंग्लिश दोनों में, उसमें मैंने पढ़ाया हुआ है, किसी को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। या तो ठीक है, तो आप playlist में जाकर चेकआउट करो, नहीं तो Ancient history के भी playlist में मिल जाएगा। अदरवाइज इंस्क्रिप्शन की मैंने सिंगल playlist बनाई हुई है, आप लोग जाकर के इस टॉपिक को पढ़ सकते हैं ताकि इंस्क्रिप्शन से कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में है आप लोग इसको ईजिली से कर सकें। तो अभी हम बात करते हैं ऐहोल इंस्क्रिप्शन की, याद रखना। तो यहाँ पर जो आपके पुलकेशिन द्वितीय ये जैनिज़्म के फॉलोअर्स थे, ठीक है। अब आशा करती हूँ कि ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी, क्वेश्चंस के थ्रू ये चीज़ें भी आपको समझ में आ गई होगी। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में पूछा है तुर्कों द्वारा राजपूतों को पराजित करने का इनमें से कौन से कारण है। आपके पास चार ऑप्शन हैं। पहले तो इंग्लिश में भी देख लो कि which of the following was the reason for the defeat of Rajput by the Turk. आपके ऑप्शन हैं उनके समाज का पृथकतावादी एवं अनुदार होना, सेकंड है असमानता पर आधारित जाति व्यवस्था, थर्ड है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की अवनति और फोर्थ है भारतीयों को शांति एवं अहिंसा की नीति। और आपके पास यहाँ नीति ऑप्शंस दे रखे हैं कि जो चार स्टेटमेंट है, फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट थर्ड और fourth, first second and third या सेकंड या थर्ड, इनमें से कौन सा करेक्ट है ये आप सभी को बताना है कि तुर्कों द्वारा राजपूतों को पराजित करने का इनमें से कौन सा कारण है। जो तुर्क ने राजपूतों को हराया था उसमें से आपको रीज़न बताना है। चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं जिसमें से आपके कौन सा सही है ये आप सभी से पूछा गया है। नीचे बात आपके पास ऑप्शंस भी दे रखे हैं, तो जल्दी से कमेंट करके मुझे राइट आंसर बताइए। अभी तक मैं आपको थोड़ा सा टाइम दे दे रही हूँ क्योंकि थोड़ा सा ही लेंदी क्वेश्चन है, आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम, क्योंकि अगर छोटा तो, तो मैं थोड़ा सा जल्दी करते तो, लेकिन आप जल्दी जल्दी से बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। यहाँ पे चार ऑप्शंस हैं जिसमें से कोई भी गलत, कौन सा गलत है कौन सा सही, और अगर किसी को इसको डिटेल में पता है तो आप कमेंट करके इसके बारे में बता भी सकते हैं। चलिए बात करते हैं, अभी तक आपने इस क्वेश्चन का आंसर दे दिया होगा। तो तुर्कों द्वारा जो पराजित करने का जो कारण था, पहला तो उनके समाज का पृथकतावादी एवं अनुदार होना, ये बात सही है। असमानता पर आधारित जाति व्यवस्था थी, ये बात भी सही है। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की अवनति भी सही है, लेकिन भारतीयों पर शांति एवं अहिंसा की नीति, ये बात गलत है। इट मीन्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या था, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में मैंने आपसे पूछा है, मोहम्मद गौरी के आक्रमणों का निम्न में से कौन सा परिणाम नहीं हुआ है। Which of the following was not the result of the invasion of Muhammad Ghori. आप सभी ने अच्छे तरीके से पढ़ा हुआ है कि मोहम्मद गौरी ने भी बहुत बार अटैक किया था, हमला किया था, तो इसमें से उसका कौन सा परिणाम नहीं है, ये चीज़ आपसे यहाँ पूछी गई है। आपके ऑप्शन हैं पंजाब से लेकर के बंगाल तक, फिर उत्तरी भारत का एक केंद्रीय सत्ता के अधीन हो गया, क्या ये बात सही या ऐसा हुआ था क्या, या भू राजस्व से प्राप्त आर्थिक साधन एवं अब प्रत्यक्ष रूप से शासक के हाथों में केंद्रित हो गया, या उत्तरी भारत के में एक नगरीय क्रांति का सूत्रपात हुआ, या इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि मोहम्मद गौरी ने जब इन्वेजन किया था तो इसका क्या रिजल्ट नहीं निकला था। Northern India again came under central authority from Punjab to Bengal, या economic resources derive from land revenue now directly concentrated in the hand of the ruler, या फिर an urban revolution started in northern India. तो अगर हम बात करेंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा कि मोहम्मद गौरी के आक्रमण का इनमें से जो परिणाम नहीं हुआ था वो था आपका ऑप्शन नंबर ए, पंजाब से लेकर के बंगाल तक और फिर उत्तरी भारत का एक केंद्रीय सत्ता के अधीन हो गया, ये चीज़ नहीं हुई थी। ठीक है, इस क्वेश्चन का right answer option number A है। बाकी सारे स्टेटमेंट बिल्कुल सही हैं, इसीलिए आपसे गलत पूछा है, इसीलिए आपको क्वेश्चन बहुत ध्यान से पढ़ना और देन अपने क्वेश्चंस का जवाब देना है। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, कुतुबुद्दीन ऐबक स्लेव डायनेस्टी, ये सब कुछ हम ऑलरेडी कर चुके हैं। ठीक है, अभी इससे आगे मैं आपको करा नहीं पाई हूँ, धीरे धीरे मैं आपको कराऊंगी। अभी आपके एग्ज़ाम है इस वजह से हम ज़्यादा अच्छे से नहीं कर पाए। ये क्वेश्चन आपका दिल्ली सल्तनत से रिलेटेड है। पहले तो आप सभी मुझे कमेंट करके बताएंगे कि जो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि अलाई दरवाज़ा, पहले तो ये आप सब बताओगे अलाई दरवाज़ा किसके द्वारा बनाया गया था, अलाई दरवाज़ा इनमें से किसका मुख्य द्वार है, ये क्वेश्चन पूछा है। Alai Darwaza is the main gate of which of the following, आपका जमात खाना मस्जिद, सिरी, कुतुब मीनार या इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले आप मुझे कमेंट करके ये बताने वाले हैं कि अलाई दरवाज़ा किसके द्वारा बनाया गया था।
और कब। साथ ही साथ आप मुझे कमेंट करके ये भी बताओगे किसके द्वारा बनाया गया और कब, ठीक है, कब बनाया और किसने बनवाया, ये भी साथ में आप सभी मुझे बताओगे, एग्जाम में ये भी पूछा जाएगा, ठीक है। और आपसे अभी मेन क्वेश्चन तो यही पूछा गया है कि अलाई दरवाज़ा जो है ये किसका यहाँ पे मुख्य द्वार है। तो अगर हम बात करेंगे सबसे पहले अलाई दरवाज़ा किसके द्वारा बनाया गया था, आपके अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, ठीक है। क्वेश्चन कहीं भी कभी भी कुछ भी पूछा सकता है तो आपको सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा बनवाया था कब, 1191 में। कब बनवाया गया था, सॉरी 1191 में नहीं स्टूडेंट, वो था आपका 1311 में, ठीक है। 1311 एडी में ये बनवाया गया था अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा, ठीक है, करेक्ट कर लेना। और अलाई दरवाज़ा का यहाँ मुख्य द्वार कौन सा था ये आपसे पूछा गया तो था आपका कुतुब मीनार। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर सी दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। और बहुत से स्टूडेंट को ये डाउट भी होंगे, कुछ चीज़ शायद क्लियर भी नहीं होगी, तो चलिए आइए इसके बारे में मैं आपको डिटेल में समझा देती हूँ। देखो, कुतुब मीनार परिसर में कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद के दक्षिणी की ओर से और से दरवाजा आपका अलाई दरवाज़ा का मुख्य द्वार है। आपके ऑप्शंस में कुव्वतुल इस्लाम नहीं दिया हुआ है, ठीक है। बहुत सारे एग्जाम में ऑप्शन में कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क्यू दिया होता है, तब आपका राइट आंसर ये है। आप भी अभी जो मैंने आपको क्वेश्चन बताया उसमें से आपका ऑप्शंस में कुतुब मीनार था, इसीलिए आपका आंसर कुतुब मीनार है। बहुत से स्टूडेंट के ऐसे डाउट भी रहेंगे कि इसका राइट आंसर कुव्वतुल इस्लाम है, वो आपके ऑप्शंस पे डिपेंड करता है। मैक्सिमम स्टूडेंट को कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क्यू पता होता है कि अलाई दरवाज़ा का जो मेन गेट है वो कहाँ पर जाकर खुलता है, आपके कुव्वतुल इस्लाम मॉस्क्यू पे, लेकिन आपको उसका आगे भी पढ़ना है, ठीक है। ऑप्शंस कुछ भी दे सकता है। ये आपके अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा बनाया गया था कब, 1311 एडी में। और अलाई दरवाज़ा आप सभी ने देखा है, ये गुंबद दरबार प्रवेश द्वार है जो लाल बलुआ पत्थर का उपयोग करके बनाया गया है और सफ़ेद संगमरमर से सजाया गया था, ठीक है। क्लियर हो गया। चलिए, तो आप लोग अगर चाहो तो उसको डिटेल में पढ़ सकते हो। अलाई दरवाज़ा पे ये हेडिंग डालेंगे तो उसके बारे में आपको सारा आर्ट और आर्किटेक्चर देखने को मिल जाएगा। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। टोटल 30 क्वेश्चन है स्टूडेंट, जल्दी जल्दी करते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, अमीर खुसरो के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सत्य है। वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, ठीक है। टेस्ट चल रहा है, जल्दी जल्दी हम करेंगे, बहुत ही अच्छे क्वेश्चन से, बहुत हेल्पफुल होने वाला है। अमीर खुसरो से रिलेटेड आप लोगों ने देखा होगा, आप इतनी प्रैक्टिस कर रहे हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी देखा, अमीर खुसरो से रिलेटेड क्वेश्चन तो आपके बनते ही बनते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको चार स्टेटमेंट दिया अमीर खुसरो से रिलेटेड और आपको बताना है इसमें से कौन सा सही है या कौन सा गलत है।
चलिए, ये सूफी संत शेख निज़ामुद्दीन औलिया के शिष्य थे। सेकंड ऑप्शन है वह जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के दरबारी कवि थे। थर्ड ऑप्शन है उन्होंने भारतीय वाद्य यंत्र वीणा एवं ईरानी वाद्य यंत्र तंबूरी के मिश्रण से सितार का आविष्कार किया था। फोर्थ है उन्होंने ख्याल गायकी का आविष्कार किया था। He was a disciple of Sufi Sant Sheikh Nizamuddin Auliya. He was the court poet of Jalaluddin Firoz Khilji. He invented the sitar by mixing the Indian musical instrument veena and Iranian instrument tambri और he invented khayal singing. तो ये चार स्टेटमेंट है आपके अमीर खुसरो से रिलेटेड। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ कि इसमें से चारों स्टेटमेंट से कौन सी बात यहाँ पर सही है और कौन सी नहीं। अमीर खुसरो बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती है, ठीक है, बहुत सारी। तो इसलिए आपको कुछ भी स्किप नहीं करना है और इसलिए आपको सारी की सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है। तो अमीर खुसरो से रिलेटेड जब तक आप सभी मुझे आंसर बता रहे हैं, आप सारे ऑप्शंस जल्दी से चेकआउट कीजिए, नीचे ऑप्शंस भी दिए हैं। तब तक मैं आपको एक बात बताती हूँ कि अमीर खुसरो को और क्या कहा जाता है, जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इन्हें फादर ऑफ कवाली के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि फादर ऑफ कवाली के नाम से किसे जाना जाता है, आपके अमीर खुसरो को। वेरी इंपॉर्टेंट है और ये आपके एक सूफी म्यूजिशियन भी हैं, ठीक है। ये कौन है, आपके सूफी म्यूजिशियन हैं, आपके पोएट हैं, आपके स्कॉलर्स हैं, ठीक है। ये सारे के सारे कौन है, अमीर खुसरो। ये चीज़ें आपको याद रखनी है। फिर आपका फर्स्ट ऑप्शन है कि वे सूफी संत शेख निज़ामुद्दीन औलिया के शिष्य थे, ये बात बिल्कुल सही है। तो जहाँ पे ऑप्शन नंबर वन है वो ऑप्शन सही है, यानी कि बी आपका इनकरेक्ट होता है क्योंकि इसमें फर्स्ट नहीं दिया हुआ, और डी भी आपका इनकरेक्ट है क्योंकि इसमें सिर्फ थर्ड दिया है। चलिए आगे बात करते हैं कि वह जलालुद्दीन फिरोज खिलजी के दरबार कवि थे। नहीं, आप सभी को पता है कि अमीर खुसरो जो है वो अलाउद्दीन खिलजी के दरबारी थे, कोर्ट पोएट थे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, अलाउद्दीन खिलजी। तो अमीर खुसरो जो है वो अलाउद्दीन खिलजी के यहाँ पर याद रखना कोर्ट पोएट थे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होना चाहिए। It means आप लोगों को सेकंड ऑप्शन है वो गलत है, तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पर है। इसका मतलब आपका जो करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का वो क्या होने वाला है, ऑप्शन नंबर ए। तो जितने भी लोगों ने ऑप्शन नंबर ए दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। बाकी के ऑप्शंस आप देख सकते हो। ख्याल गायकी का उन्होंने आविष्कार किया था और वाद्य यंत्र वीणा और ईरानी आपका वाद्य यंत्र तंबूरी के मिश्रण से इन्होंने सितार बनाया था, ये बात भी बिल्कुल सही है। अमीर खुसरो से रिलेटेड आपसे बुक्स पूछी जा सकती है, तो बुक्स का याद रखना। नूर सिफिर अगर आपसे पूछी जाए कि नूर सिफिर इन्होंने ये बुक लिखी थी। नेक्स्ट बुक अगर मैं बात करूँ तो इन्होंने तुगलकनामा, ठीक है, तुगलकनामा की बुक किसने लिखी थी? आपकी अमीर खुसरो ने लिखी थी, याद रखना। और नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ इनकी जो बुक आपको याद रखनी है, खज़ाइन उल फुतूहात। इनमें से कुछ भी आपसे पूछा जाए तो ये किसने, तीनों की तीनों आपके अमीर खुसरो के द्वारा ये बुक लिखी गई है। तो ये सारी चीज़ें आपको इनसे रिलेटेड पता होना चाहिए। क्लियर हो गया? आपको अभी भी कोई डाउट हो तो आप अभी भी पूछ सकते हैं, और अगर ये क्वेश्चन क्लियर हो गया तो जल्दी से एक बार आप सभी मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये चीज़ क्लियर हो गई। ये इनके बुक के नेम आपको याद करने ही करने हैं, ठीक है, क्योंकि इनसे बुक से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। और साथ में ये भी, ये सिंगल भी आ सकते हैं। मैंने आपको ये स्टेटमेंट वाइज पूछा है ना, आपसे ये सिंगल भी पूछा जाता है, ठीक है। इन्होंने सितार का इन्वेंशन किया, ये भी सिंगल सिंगल में आपसे पूछा जा सकता है। ये सब कुछ आशा करती हूँ कि आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। चलिए, ये क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया। इस क्वेश्चन का right answer option number A था। आगे बढ़ेंगे next question, question number forty sorry twenty की तरफ। तो दिल्ली सल्तनत के पतन के लिए आपके पास यहाँ पर कुछ चार ऑप्शन है। दुर्बल प्रशासन, तैमूर का आक्रमण, अधिग्रहण की स्पष्ट, स्पष्ट नीति का अभाव या मिश्रित संस्कृति का उदय। आपके पास ये क्वेश्चन पूछा है कि दिल्ली सल्तनत डिक्लाइन हुआ था, इसका क्या, किस वजह से क्या रिस्पॉन्सिबल है। वीक एडमिनिस्ट्रेशन था, तैमूर का इन्वेजन हुआ था, यहाँ पर lack of clear policy of acquisition या राइज ऑफ मिक्स कल्चर। तो आपके पास first second and third, second third and fourth, first and third या ओनली सेकंड, तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ ऑप्शन सही है, ये आपसे चीज़ पूछी गई है। दिल्ली सल्तनत आप सभी ने बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा हुआ है और आपको पता है कि 1206 से लेकर के 1526 तक हम दिल्ली सल्तनत के बारे में पढ़ते हैं, जिसमें से हमने देखा था कि आपके स्लेव डायनेस्टी हुए, ठीक है, आपकी खिलजी डायनेस्टी हुई, आपकी तुगलक डायनेस्टी हुई, आपकी सैयद डायनेस्टी और लास्ट आपकी लोधी डायनेस्टी। तो ये पांच डायनेस्टी आपको इसमें देखने को मिलता है जो 1206 से लेकर के 1526 तक यहाँ पर इन्होंने रूल किया था। इसके बाद आपके आते हैं मुगल्स, ठीक है, ये बात मुगल्स आते हैं जिन्होंने 1526 से लेकर के 1707 तक इन्होंने रूल किया था। ये चीज़ें आपको अच्छे तरीके से पता है। लेकिन अगर हम बात करेंगे कि दिल्ली सल्तनत के पतन होने के कारण में एक तो ये दुर्बल प्रशासन था, वीक एडमिनिस्ट्रेशन था, राइट। तैमूर ने यहाँ पर अटैक करा था, ये बात भी बिल्कुल सही है। अधिग्रहण की स्पष्ट नीति का अभाव हुआ था, ये बात भी बिल्कुल सही है। लेकिन यहाँ मिश्रित संस्कृति का उदय हुआ था, ये बात बिल्कुल इनकरेक्ट है। इट मीन्स इस क्वेश्चन का right answer option number A होगा, first second and third statement आपका यहाँ पर राइट होगा। क्लियर हो गया? कोई भी डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हैं। यहाँ पर आपको पता है मंगोलों ने भी आक्रमण किया है, जिसकी वजह से आपका तैमूर का आक्रमण भी हुआ था। आपको पता है कब हुआ था ये, थर्टीन नाइनटीन एट में।
ये भी आपको यहाँ पर पता है, जिसकी वजह से आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। तो इसी वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होता है आपका ऑप्शन नंबर ए। तो जितने भी स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर ए दिया था वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए इसके बारे में मैं आपको डिटेल में थोड़ा बताती हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं दिल्ली के सुल्तानों का शासन तीन शताब्दियों से अधिक समय तक चला, 1206 से 1526 तक चला। सुल्तानों के पतन होने के क्या कारण है, कुछ छह रीज़न दिए हैं, आइए चलिए देखते हैं। दिल्ली के सुल्तान आए और अपनी सेनाओं के बल पर भारत पर विजय प्राप्त की, लेकिन उन्होंने कभी भी अपनी प्रजा का विश्वास और प्यार जीतने की कोशिश नहीं की थी। ये बात अभी सभी जानते हैं। पहले तो दिल्ली सल्तनत में आपको पता है किसका रूल था, आपके मुस्लिम का रूल था, ठीक है। ये रूल कर रहे थे पूरा, अगर हम पूरा ओवरऑल देखोगे तो पूरा मेडिएवल इंडिया ही आपके मुस्लिम रूल पर ही चलता है। तो इन लोगों ने क्या करा था, इनको अपनी प्रजा के लिए कुछ भी इतना इम्पोर्टेंट नहीं दिया था इन लोगों ने, ठीक है। आगे नेक्स्ट, तो ये भी आपका एक रीज़न है दिल्ली सल्तनत के डिक्लाइन होने का। अधिकांश सुल्तान धार्मिक कट्टर थे। फिरोज तुगलक और सिकंदर लोदी जैसे सुल्तानों ने हिंदुओं पर अत्यधिक गर्म तीर्थ पर जजिया टैक्स और फिर कर लगा दिया था और नतीजन हिंदू उसमें नफरत करने लगे और ये दुश्मन बन गए। आपको पता है कि हिंदू मुस्लिम की चीज़ें बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पर देखने को मिलती हैं, जिसमें से यहाँ पर जितने भी मुसलमान थे, मुस्लिम थे, उन्होंने क्या करा था, हिंदुओं के टेम्पल्स को डिस्ट्रॉय करके अपने मॉस्क्यूज को वहाँ पे बिल्ड करवाया था। ओवरऑल अगर आप यहाँ देखोगे सबसे ज़्यादा जो यहाँ पे टैक्सेस भी लगाए गए थे वो देखो, जैसे जजिया टैक्स लगाया गया था आपके हिंदुओं पे, ठीक है, जितने भी नॉन मुस्लिम हैं उनसे टैक्सेस लिए गए थे, तो ये भी एक रीज़न है। सुल्तानों के पतन के लिए मुस्लिम कुलीन वर्ग को भी दोषी ठहराया जा सकता है। सेनाएं हुए, रईस हुए, ये सारे के सारे बहुत ही ज़्यादा पावरफुल थे। केवल आपके अलाउद्दीन खिलजी और बलबन, ये दोनों शक्तिशाली शासक द्वारा ही नियंत्रण में रखा सकता है, जबकि कोई भी कमज़ोर शासक गद्दी पर बैठा हो तो उन्होंने उसका इसका फ़ायदा उठाया, उसके खिलाफ विद्रोह कर दिया था, ठीक है। कोई भी रूलर आपके दिल्ली सल्तनत के समय पर आप देखोगे जो भी वीक सक्सेसर था, जो भी वीक रूलर था, उसके अगेंस्ट ये लोग क्या करते थे, उनको हरा करके और खुद वहाँ पे बैठ जाते थे। फिरोज शाह तुगलक अगर आप देखोगे तो उन्होंने जागीरदारी व्यवस्था को सुल्तानों के विनाश के लिए जिम्मेदार का एक महत्वपूर्ण कारक बताया था। जागीरदार सिस्टम आपने अच्छे से तरीके से पढ़ा हुआ है, ठीक है। जागीरदार अपने क्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली हो गए थे और अपनी स्वतंत्रता को दावा किया था, ठीक है। जागीरदारी सिस्टम आपको पता है, जिनको लैंड दी जाती है वो जागीर होते हैं, ठीक है। जागीर आपकी क्या होती है, लैंड होती है, जो इसको हैंडल करता है उसे जागीरदारी कहा जाता है। क्लियर हो गया। और आपको ये पता जैसे कि आप सभी ने फ्यूडलिज्म सामंतवाद पढ़ा था, तो इसमें आपने देखा है कि यहाँ पर क्या होता है, ये सब हेरिडिटी होती है इनकी पोजीशन, ठीक है। लेकिन अगर हम यही बात करते हैं आपकी जागीरदारी की, आपकी इक्तादारी की, इन लोगों को क्या किया जाता था, हमेशा ये परमानेंट नहीं होते थे, इन्हें ट्रांसफ़र किया जाता था। नेक्स्ट है, साम्राज्य इतना विशाल था कि उन दिनों नियंत्रित नहीं किया सकता था, तो संचार के साधन इतने विकसित नहीं थे। तैमूर के आक्रमण से पहले से विघटित सल्तनत को अंतिम झटका दिया गया और बाबर के आक्रमण के साथ दिल्ली सल्तनत का अंत हो गया, ये बात आपको भी पता है, ठीक है। आपका जो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत हुआ था, पानीपत का जो पहला यहाँ पे जो युद्ध हुआ था आप सभी को पता है कब हुआ था, 1526 में। किसके बीच में? बाबर के बीच में और इब्राहिम लोदी के बीच में, जिसमें आपके बाबर की विजय हुई थी और यहीं से आपका मुगल एडमिनिस्ट यानी मुगल एम्पायर की स्टार्टिंग हो चुकी थी, ठीक है। तो ये थे आपके कुछ डिक्लाइन होने के रीज़न। चलिए आगे बढ़ेंगे। इंग्लिश वाले स्टूडेंट यहाँ पर आप इसको पढ़ सकते हैं, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मैंने इंग्लिश और हिंदी दोनों का यहाँ पे लिखा हुआ है ताकि आप में से किसी को भी कोई भी प्रॉब्लम ना आए। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ। 21 में आप सभी से पूछा गया है, जब राजा वोडियार ने तैमूर राज्य की स्थापना तब विजयनगर राज्य का शासक कौन था? Who was the ruler of the Vijayanagar Empire when Raja Wodeyar established the kingdom of Mysore? Sadashiv, Tirumal, Raga second या वेंकट सेकंड? क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, वह राजा वोडियार ने जब मैसूर राज्य की स्थापना की थी तो उस समय विजयनगर एम्पायर का शासक कौन था? तो वो थे आपके वेंकट सेकंड। तो जितने भी लोगों ने ऑप्शन नंबर डी बताया है वो बिल्कुल सही है। चलिए इसकी एक्सप्लेनेशन भी आप थोड़ा सा देख सकते हैं। अगर हम बात करेंगे अन्य स्थानीय सरदारों के साथ आंतरिक कलह की एक श्रृंखला के बाद कर्नाटक के स्वदेशी सरदार एक राजवंश के संस्थापक बन चुके थे। विजयनगर साम्राज्य के एक छोटे से सामंती राज्य की स्थापना के लिए विजय और कृष्णा दो भाइयों को जिम्मेदार थे। विजयनगर आप देखोगे 1399 ईस्वी में यदुराजा के कलिप्त नाम के तहत सिंहासन पर चढ़ा था। इसके साथ शुरू करने के लिए मैसूर जिले के कुछ हिस्से से युक्त और एक बहुत छोटा राज्य था। और मैसूर आप देखोगे तो इनकी क्या थी, कैपिटल थी। तो विजय याद रखना, विजय और कृष्णा ये दो ब्रदर रिस्पॉन्सिबल माने जाते हैं विजयनगर एम्पायर के क्या एस्टेब्लिशमेंट के लिए। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 22 में पूछा गया है, तुलव वंश के अंतिम शासक सदाशिव राय के समय वास्तविक सत्ता किसके हाथ में थी? In whose hand was the real power at the time of Sadashiv Rai, the last ruler of Tuluva dynasty? आपके ऑप्शन है राम राय या राम राजा, तिरुमल, नरसा नायक या इनमें से कोई भी नहीं। तो तुलवा डायनेस्टी आपसे पूछा है, तुलवा सुलवा डायनेस्टी आपने विजयनगर में देखा है ना, चार डायनेस्टी, अराविडो डायनेस्टी। तो इनमें से जो तुलवा डायनेस्टी के जो लास्ट रूलर है तो उस समय आपसे पूछा अंतिम शासक कौन था। तो अगर हम बात करेंगे, जल्दी से कमेंट करके बताइए 22 क्वेश्चन, अभी 8 क्वेश्चन और बचे हैं, फिर आप मुझे बताने वाले हैं कि आप लोगों का स्कोर कैसा रहा। तो चलिए अगर हम बात करेंगे तुलव वंश के जो अंतिम शासक सदाशिव राय के समय वास्तविक सत्ता जो है वो किसके हाथ में थी, आ गई थी, वो आई थी आपके राम राय या फिर राम राजा के हाथ में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हुआ, ऑप्शन नंबर ए। तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर ए बताया वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए बात करते हैं एक्सप्लेनेशन की। सदाशिव राय इस समय विजयनगर साम्राज्य के निर्विवाद शासक थे। इस विशाल साम्राज्य के सभी रईसों और शाही अधिकारियों ने उन्हें अपने राजा के रूप में मान्यता दी थी और वह केवल औपचारिक शासक थे।
असली शक्ति जो आप देखोगे वो किसके हाथ में, राम राय और उनके दो भाई तिरुमाला और वेंकटगिरी की थी। याद रखना है एग्जाम में राम राय के अलावा ये दो ऑप्शंस भी देगा तो भी आंसर आपका करेक्ट माना जाएगा, क्योंकि एग्जाम में कभी भी कहीं भी कुछ भी ऑप्शंस देते हैं और आप लोग उसमें कंफ्यूज जाते हैं और फंस जाते हैं। इसी वजह से मैं आपको एक्सप्लेनेशन भी दिखाती हूँ ताकि आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो और एक्सप्लेनेशन के थ्रू आपको क्वेश्चंस भी याद रहे। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड ये रहा आप सभी के सामने, जिसमें मैंने आपसे पूछा है तालिकोटा का युद्ध का कारण क्या था। बैटल ऑफ तालिकोट का जो रीज़न है वो पूछा गया है आपसे है। आपके ऑप्शन से राम राय का दक्षिणी सल्तनतों के साथ दमपूर्ण व्यवहार और उनकी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में हस्तक्षेप, विजयनगर के प्रति दक्षिणी सुल्तानों सल्तनतों की समान ईर्ष्या व घृणा की भावना, ये दोनों ऑप्शन सही है या फिर ये दोनों ही ऑप्शंस गलत हैं। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। आपके जल्दी जल्दी आपको टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करना है, जल्दी जल्दी आंसर करना है ताकि आप लोग ज़्यादातर आंसर अपने एग्ज़ाम में कर पाएँ और कोई भी कंफ्यूजन या प्रॉब्लम आप सब में से किसी को ना है। सबसे पहले तो आपको यही पता होना चाहिए कि बैटल ऑफ टैलीकोट हुआ कब था, तो ये कब हुआ था आपका 1565 में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे तो ये आपकी किसके बीच में हुआ था, तो ये आपको पता होना चाहिए आपके आपके हिंदू राजा विजयनगर और आपके चार मुस्लिम सुल्तान, जिसमें से आपके बीजापुर, बीदार, आपके अहमदनगर और आपके गोलकुंडा के बीच में हुआ था। ठीक है, और अगर आपको ये पूरी डेट याद रखनी है तो 1565 जनवरी 23 में ये बैटल ऑफ टैलीकोट आपको देखने को मिलता है। ठीक है, तो अगर हम बात करेंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ये सारा के सारा अगर हम बात करेंगे दोनों ऑप्शन सही है, it means option number C correct है, ए और बी दोनों सही है। राम राय की दक्षिणी सल्तनतों के साथ दम्भपूर्ण व्यवहार की वजह से और उनकी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के हस्तक्षेप ये कारण बना था, और विजयनगर के प्रति दक्षिणी सल्तनतों की समान ईर्ष्या व घृणा की ये भावना से। ठीक है, इस क्वेश्चन का right answer option number C है, तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर सी बताया वो बिल्कुल करेक्ट है। आइए चलिए एक्सप्लेनेशन भी देख सकते हैं आप सभी यहाँ। बैटल ऑफ टैलीकोट आप देख सकते हैं विजयनगर के हिंदू राजा और बीजापुर, बीदार, अहमदनगर, गोलकुंडा के चार संबंध मुस्लिम सल्तनतों के बीच में दक्षिण भारत के डेक्कन क्षेत्र में टकराव हुआ था। ये लड़ाई 23 जनवरी 1565 को बीजापुर के दक्षिणी पूर्व स्थान पर लड़ी गई थी, जो अब उत्तरी कर्नाटक राज्य है। तो ये सारी चीज़ें कहीं भी कभी भी पूछी जा सकती हैं। सारे बैटल्स अगर आपको करना है, इस पर भी मैं ऑलरेडी लेक्चर्स ले चुकी हूँ, तो आप लोग जाकर के इस वीडियो को जाके ज़रूर देखिएगा, सारे बैटल्स आपको playlist में मिल जाएंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 24 में आप सभी से पूछा गया है Now student, अब जो क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं वो होंगे आपके मुगल से, ठीक है। तो हम मुगल के टॉपिक से आपको क्वेश्चंस देखने को मिलने वाले हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है, किस मुगल शासक को उपवनों उद्यानों के अत्यंत अभिरुचि के कारण उपवनों का राजकुमार या मालियों का मुकुट कहा गया है? आपके ऑप्शन है बाबर, हुमायूं, अकबर या फिर Shahjahan. Which Mughal ruler was called the prince of gardens या the crown of gardener because of his great interest in garden? तो किसका इनमें से सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट था आपके गार्डन में, ये पूछा गया, जिसकी वजह से उनको ये नाम दिया गया है। बाबर, हुमायूं, अकबर और शाहजहाँ। तो ये आप सभी को पता है कि वो कौन सा मुगल शासक था, वो था आपके बाबर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए। तो इनको सबसे ज़्यादा इसमें रुचि थी, इसी वजह से इन्हें क्या कहा जाता है? आपके उपवनों का राजकुमार। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन 25 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 25 में पूछा गया है, किस युद्ध को जीतने के बाद शेरशाह ने दिल्ली के अफगान सत्ता की स्थापना की थी? बिलग्राम का युद्ध, कलिंजर का युद्ध, चौसा का युद्ध या फिर आपके इनमें से कोई भी नहीं। After winning which war did Sher Shah establish Afghan power in Delhi? जल्दी से कमेंट करके बताइए, आपके पास यहाँ टाइम है, ठीक है। मैं आपको जल्दी से टाइम भी दे दे रही हूँ, तो ज़्यादा नहीं मिलेगा आपको टाइम क्योंकि एग्ज़ाम में आपके पास इतना टाइम नहीं है। ऑप्शंस आप सभी के सामने हैं, तो जल्दी से बताइए कि इसका टाइम क्या होगा। तो सबसे पहले मुगल्स के तो आपको स्टूडेंट सारे के सारे टाइम पीरियड ही पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये बात आपको भी पता है कि आपका जो शेरशाह सूरी है, ठीक है, शेरशाह सूरी है, इनकी डायनेस्टी आपको पता है, ठीक है। अगर हम इनका टाइम पीरियड आप देखोगे तो 1540 से 1556 तक इन्होंने रूल किया था। ये पहली चीज़ तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सबसे पहली चीज़ तो हमें यही पता होना चाहिए। उसके बाद अगर आप लोगों ने अच्छी तरीके से करा होगा, ठीक है, लाइक आपने अच्छे तरीके से सारे बैटल्स करे होंगे तो ही आपको ईजिली आप इसको कर पाओगे, क्योंकि शेरशाह सूरी का समय भी मैंने आपको लिखवाया 1540 से 1556 तक इन्होंने रूल किया था। वहीं अगर हम बात करूँ इस समय जो बैटल हुआ था वो बैटल ऑफ बिलग्राम हुआ था, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, ठीक है, क्योंकि अगर ये बात हमें पता है ये बैटल आपके किसके किसके बीच में, हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में हुआ था, ठीक है। शेरशाह वर्सेस शेरशाह, हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में ये वॉर हुआ था, battle of Bilgram. Very very important. कब हुआ था? 1540 में। चाहो तो डेट लिखनी है तो कब है? 17 मई को, ठीक है। तो पहली बात तो आपको ये टाइम पीरियड याद रहेगा तो आप इजीली से कर पाओगे कि कब कौन सी चीज़ होती है। अगर आपको बैटल्स के टाइम भी पीरियड याद होंगे तो भी आप उसको ईजिली से कर पाओगे, ठीक है। अगर हम बात करेंगे आपके बैटल ऑफ चौसा की, तो बैटल ऑफ चौसा आप सभी को पता है 1539 में हुआ था। तो 1539 में हुआ था और डेट भी अगर आपको पूरी लिखनी है तो आप लिख सकते हैं 26 जून को, ठीक है। बैटल ऑफ आपके चौसा भी किसके बीच में हुआ था? आपके हुमायूं के बीच में हुआ था और आपके शेरशाह सूरी के ही बीच में हुआ था। लेकिन आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा है, जब अफगान की पावर आप, आपके इसके किस युद्ध को जीतने के बाद शेरशाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की थी, ये चीज़ पूछी, तब आपका राइट आंसर यहाँ पे बिलग्राम होगा। तो बहुत से स्टूडेंट को इसीलिए यहाँ पर कंफ्यूजन होती है। तो ये दोनों इस समय ही जो बैटल ऑफ चौसा है चाहे आपका बैटल ऑफ बिलग्राम हुआ, ये दोनों ही आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं, इसीलिए चलिए आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं, अब आपके एक माइंड में आता है कि बैटल ऑफ कनिंजर ये कब हुआ था, तो ये भी याद रखो, ये भी आपको पता होना चाहिए, 1545 में हुआ था ये वॉर, ठीक है। ये वॉर भी आपका कब हुआ था? 1545 में। ये बात भी आपको पता होनी चाहिए क्योंकि यहाँ से भी आपको क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। चलिए इस क्वेश्चन का right answer option number A था। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 26 है, who among the following Indian ruler was the contemporary of Akbar. इनमें से एक भारतीय शासक में से अकबर के समकालीन कौन है? रानी दुर्गावती, अहिल्याबाई, मातृ वर्मा या राजा सवाई जयसिंह। जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। अकबर का कंटेम्प्रेरी इनमें से कौन था? बहुत ही बार ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए। और वीडियो आपको ये क्वेश्चंस कैसे लग रहे हैं, कितने हेल्पफुल हैं, ये सब भी साथ साथ लिख कर बताइएगा। और जितने भी अभी चैनल से जुड़ रहे हैं जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और सभी को इस पे पार्टिसिपेट करना है, चाहे आप लोग लाइव देख रहे हो चाहे आप इस टेस्ट को बाद में देखेंगे, कभी भी देखेंगे, सबको कमेंट करके आंसर ये बताते रहना है। चलिए अगर हम बात करेंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा कि भारतीय शासकों में से अकबर का समकालीन कौन थी? आपकी रानी दुर्गावती। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Rani Durgavati, option number A. तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर ए दिया है वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 27 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 27 में आपसे पूछा है, अकबर के शासनकाल में अमल गुजार नामक अधिकारी का कार्य था, क्योंकि हमें प्रशासन और एडमिनिस्ट्रेशन अच्छे से करके जाना है, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। The function of an officer name Amal Guzar during the reign of the Akbar was, ये एक कानून और व्यवस्था संभालता था, या फिर भूमि राजस्व का मूल्यांकन और संग्रह करता था, या फिर राज घराने का ये प्रभारी होना था, या फिर शाही खजाने की ये देखभाल करता था। क्योंकि आपको पता है एडमिनिस्ट्रेशन में सबको अलग-अलग काम के लिए यहाँ पर रखा जाता था। तो ये जो ऑफिसर है अमल गुजार, याद रखना, ये भूमि राजस्व का मूल्यांकन और संग्रहालय का काम कौन संभालता था? ये मतलब लैंड रेवेन्यू जो कलेक्ट करता है अकबर के टाइम में, उसे अमल गुजार कहा जाता है। इस क्वेश्चन का right answer option number B है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आप चाहो तो दिल्ली सल्तनत और मुगल्स के एडमिनिस्ट्रेशन को जाकर ज़रूर पढ़िएगा, एग्जाम में क्वेश्चंस आपको देखने को ज़रूर मिलेंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा है, किस वर्ष वैसाखी के दिन तेरह अप्रैल को गुरु गोविंद सिंह ने खालसा पंथ की थी? ये तो बहुत ही ईजी है, आप सभी को पता है। In which year Guru Gobind Singh did Khalsa Panth on the day of Vaisakhi of thirteen April sixty fifty, sixty ninety nine, seventy fifty या सेवनटीन नाइन्टी नाइन। जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप सभी ने बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा हुआ है। तो ये हुआ था आपका कब, 1699 में, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का right answer option number B है। इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी ऑलरेडी पहले से जानते ही होंगे, ठीक है। अगर आप देख सकते हैं तो आपका वैसाखी का एक प्रमुख त्यौहार है जो कि तेरह अप्रैल 1699 को सिख धर्म के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह द्वारा खालसा आदेश का यहाँ पे जन्म का ये प्रतीक माना जाता है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 29 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 29 में पूछा है, भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से ले लाकर उत्तर भारत तक प्रचालित करने का श्रेय किसे दिया जाता है? Who is create credited with bringing the Bhakti movement from south to India to north India. आपके ऑप्शन है शंकराचार्य, रामानुज, रामानंद या फिर कबीर। देखो, अगर हम बात करेंगे भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से हटाकर ला करके आपके उत्तर भारत का जो प्रचलित करने का श्रेय दिया जाता है, ये किसको दिया जाता है? ये दिया जाता है आपके कबीर को। एक बार जल्दी से एक बार आप चेकआउट करो कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। जल्दी से सारे ऑप्शंस आप एक बार पढ़िए। तो अभी तक आपको क्वेश्चन समझ आ गया हो, कबीर राइट आंसर नहीं होगा, सॉरी गलती से जल्दी में यहाँ पर गलती हो गई। दोबारा से क्वेश्चन पढ़ते हैं। भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से लाकर उत्तर भारत तक प्रचालित करने का श्रेय किए किसे दिया जाता है? आपके ऑप्शन थे शंकराचार्य, रामानुज, रामानंद या फिर कबीर। तो स्टूडेंट इसका राइट आंसर क्या होगा? रामानंद है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट होगा। तो जिन्होंने भी ऑप्शन नंबर सी बताया वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन। आज का लास्ट क्वेश्चन ये रहा आप सभी के सामने। इसके बाद आप सभी मुझे कमेंट करके बताएंगे आउट ऑफ थर्टी आप सभी का स्कोर कितना रहा। पंजाब में भक्ति आंदोलन के अग्रदूत थे नानक, अर्जुन देव, तेग बहादुर या गुरु गोविंद सिंह। जल्दी से कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक शेयर करते रहिए। ये आपका आज का लास्ट क्वेश्चन है। तो इसके बाद अगर हम बात करें कि पंजाब में भक्ति आंदोलन के अग्रदूत थे, वो थे आपके गुरु नानक, ठीक है। इस क्वेश्चन का right answer option number A है। तो ये थे टोटल आपके थर्टी क्वेश्चन। पहले मैं इसकी एक्सप्लेनेशन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो पहले सिख गुरु और सिख धर्म के संस्थापक है गुरु नानक। उन्होंने सिखाया, जॉन मैनुअल कहते हैं कि पूजा का सबसे महत्वपूर्ण रूप भक्ति है, ठीक है। किसने सिखाया था? गुरु नानक ने। तो स्टूडेंट ये थे आपके टोटल थर्टी क्वेश्चन। जल्दी से कमेंट करके बताइए कि out of thirty medieval history में आप सभी का स्कोर कैसा रहा। तो इसी तरीके से आपको नेक्स्ट वीडियो में Modern History के क्वेश्चन आउट पूरे थर्टी क्वेश्चन आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो उसके लिए चैनल पे बने रहिए। जैसे कि मैंने आपको कहा था दो दिन बाद आपको चैनल पे वीडियो देखने को मिलेगी ही। एंशिएंट की भी दो दिन पहले ही मैंने आपको टेस्ट सीरीज़ ली थी, आज ले ली, अब दो दिन बाद आपको मॉडर्न की देखने को मिलेगी। आप लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो आपको ज़्यादातर मैं क्वेश्चंस कराऊंगी। इसी तरीके से अभी मैं आपको बुक्स एंड ऑथर के भी मैं सिंगल टेस्ट लेने वाली हूँ, ठीक है, ताकि आपके सारे books and author cover up हो जाए धीरे धीरे। चाहे अभी मैं आपके इंस्क्रिप्शंस हुए, मैं एडमिनिस्ट्रेशन हुए, इस पर सिंगल वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगी, टेस्ट लाऊंगी, लेकिन उसके लिए आपको सपोर्ट करते रहना है, मेरे साथ बने रहना है। कमेंट करके बताओ आज की क्लास कैसी लगी, आज का टेस्ट कैसा लगा और आज का सब कुछ कैसा रहा। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलना। इंस्टाग्राम हैंडल है history Edupoint, आप मुझे वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, दोनों को ज्वाइन जरूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए, चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करो। और रात के साढ़े नौ बजे आपको टेस्ट सीरीज़ देखने को मिलेगी, एंशिएंट मेडिएवल मॉडर्न सारे playlist. ये वीडियो हिस्ट्री के स्टूडेंट के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। आप में से कोई भी Paid Classes लेना चाहता है हिस्ट्री के लिए, किसी भी एग्जाम के लिए, तो WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप लोग WhatsApp नंबर के थ्रू Paid Classes के लिए इनरोल कर सकते हैं और बाकी की इन्फॉर्मेशन आपको वहीं पर मिल जाएगी। आज की क्लास कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए स्टूडेंट, ये थी आपकी आज का टेस्ट। आशा करती हूँ आप लोगों का अच्छा खासा स्कोर रहा होगा। आप सभी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आज मैं आप सबका स्कोर कैसा रहा। तो चलिए स्टूडेंट, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अपने नेक्स्ट टेस्ट में। तब तक आप लोग Modern History के सारे टॉपिक पढ़ के आइएगा, बाकी के टेस्ट हम नेक्स्ट में कवर अप करेंगे। तो चलिए स्टूडेंट, आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching.